क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले महान भारतीय क्रिकेटर Sachin Tendulkar भी कोरोना की चपेट में आ गए हैं। सचिन ने सोशल मीडिया पर इस बात की जानकारी दी। उन्होंने ट्वीट के ज़रिए अपने फैंस और फॉलोअर्स को इस बारे में बताते हुए लिखा कि उनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बता दें कि हाल के दिनों में कोविड 19 की चपेट में आने वाले Sachin Tendulkar सबसे बड़े नामों में से एक हैं। उनके अलावा बॉलीवुड के कुछ बड़े स्टार्स भी हाल ही कोरोना संक्रमित पाए गए। ट्वीट के ज़रिए दी जानकारी सचिन ने अपने कोरोना संक्रमित होने की जानकारी देते हुए ट्वीट कर लिखा कि वह लगातार टेस्ट करवा रहे, साथ ही सभी दिशा निर्देशों का पालन भी कर रहे थे। हाल ही में उन्होंने कोरोना टेस्ट करवाया और उन्हें हल्के लक्षणों के साथ पॉजिटिव पाया गया है। हालाँकि सचिन के परिवार के अन्य लोगों की कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई है। पॉजिटिव आने के बाद सचिन ने खुद को घर में ही Home Quarantine कर लिया है। साथ ही वे कोविड 19 के सभी प्रोटोकॉल का पालन कर रहे हैं। सचिन ने ट्वीट में लिखा, मैं डॉक्टर्स की सलाह पर अमल कर रहा सभी हेल्थ वर्करों को धन्यवाद कहना चाहता हूँ जो मुझे पूरे देश भर से सपोर्ट कर रहे हैं। सभी अपना ध्यान रखें। Road safety world series challenge में भाग लिया। बता दें कि हाल ही में Sachin Tendulkar ने रायपुर में पूर्व क्रिकेटरों के road safety world series challenge tournament में भाग लिया था। Sachin Tendulkar इस टूर्नामेंट में इंडिया लीजेंड्स के कप्तान थे। 21 मार्च को इस सीरीज़ का फाइनल मुकाबला इंडिया और श्रीलंका के बीच हुआ था। फाइनल मुकाबले में सचिन ने तीस रन बनाए थे। इस टूर्नामेंट में Sachin Tendulkar ने सात मैचों में तीन अर्धशतकों की मदद से दो सौ तैंतीस रन बनाए थे। बेटा अर्जुन कर रहा आईपीएल की तैयारी। वहीं Sachin Tendulkar के बेटे अर्जुन तेंदुलकर आईपीएल 2021 में डेब्यू की तैयारियों में जुटे हुए हैं। वे मुंबई इंडियंस टीम की तरफ़ से खेलेंगे और इस वक्त अपनी फ्रेंचाइजी के साथ ट्रेनिंग कैंप में प्रैक्टिस कर रहे हैं। यह अर्जुन का डेब्यू आईपीएल है।